हेलो गाइस, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब और लाइक करें। आरपीएससी स्कूल व्याख्याता, वरिष्ठ अध्यापक और IAS मेंस से संबंधित मैथमेटिक्स की THOERY OF EQUATION की चर्चा करेंगे आज। THOERY OF EQUATION को शुरू करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना जरूरी है। Every equation of an odd degree, और डिग्री का मतलब विषम संख्या, has at least one real roots. अगर ऑड डिग्री अपने को दे रखी है तो उसका जो एक रूट होगा वो रियल होगा। वेयर is positive root, और वो रूट कौन सा होगा, positive. Every equation to even degree where absolutely from negative has to two least root, one is negative other is positive. अगर इक्वेशन की डिग्री इवन है तो वन पॉजिटिव रूट और वन नेगेटिव रूट, और अगर इक्वेशन की डिग्री ओड है तो वन रियल रूट प्राप्त होगा। अब पढ़ेंगे हम सिंथेटिक डिवीजन के बारे में। इस डिवीजन का यूज़ किस लिए करते हैं कि जब भी गाइस हम एक इक्वेशन को दूसरी इक्वेशन से डिवाइड किया जाता है तो उसमें भागफल और शेषफल फाइंड करने के लिए हमारे पास एक शॉर्टकट मेथड होता है जिसको हम सिंथेटिक डिवीजन बोलते हैं। जैसे मान लो अपने पास एक इक्वेशन दे रखी है फाइव ऑर्डर की, x five minus three x की four x cube minus eight x minus एक सौ पैंतीस को एक्स माइनस फोर से विभाजित कीजिए। अब इस डिवीज़न की मदद से हमें क्या करेंगे, बस सिंथेटिक डिवीजन लगाने के लिए हमारे पास सबसे पहले ये होना चाहिए कि इक्वेशन जो है वो कंप्लीट होनी चाहिए। अगर फाइव डिग्री है तो उसके बाद फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन, फिर अचर का मान आना चाहिए, मतलब ये डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए। अगर सिक्स की है तो सिक्स, फाइव, फोर, थ्री ऐसे होनी चाहिए। ये इस इक्वेशन को हम देखते हैं तो हमारा ऑर्डर बिल्कुल कंप्लीट है। फिर फाइव की टर्म है, फिर फोर की है, फिर थ्री की है, फिर वन की है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो इसका आगे वाले अंक है वो लिखेंगे। एक्स फाइव के आगे एक रखा हुआ है, इसके आगे माइनस तीन, फिर एक, फिर ज़ीरो, फिर माइनस आठ और फिर माइनस एक सौ पैंतीस। ये जैसे इसके आगे के कोफिशिएंट है वैसे के वैसे रख दी। अब हमें क्या करना है, किससे डिवाइड करना है, एक्स माइनस चार। तो एक्स माइनस चार बराबर हम जीरो रखते हैं तो एक्स का मान आता है चार। इसका मतलब हमें किससे डिवाइड करना है, एक्स चार से डिवाइड करना है। चार से डिवाइड करेंगे, पहला जो मान है जैसे वन है उसको वन ही रखना है।
दूसरे मान में क्या करना है, इस चार का इस वन से गुणा कर देना है, चार एकम चार और इस माइनस तीन के नीचे रख देंगे। उसके बाद इन दोनों का क्या करना है, जोड़, चार में से माइनस तीन गए एक। अब इस एक का चार से वापस गुणा करोगे तो चार एकम चार, एक और चार यहाँ पाँच। फिर इस चार में से पाँच का वापस गुणा करोगे तो पाँच चौके बीस, बीस और जीरो बीस। फिर बीस का वापस पाँच चार से गुणा करोगे अस्सी, ऊपर कितने माइनस आठ, कितने बचे बहत्तर। इस बहत्तर का फिर चार से गुणा करोगे दो सौ अट्ठासी। तो अब देखो ये हमारे पास एक पूरा विवरण इसका आ चुका है। लास्ट जो लास्ट अचर संख्या 135 हुई, इधर हमारे पास दो सौ अट्ठासी माइनस के 135 प्लस के दो सौ अट्ठासी, ये हमारे बचेंगे एक सौ तिरपन। ये जो लास्ट वाली संख्या है एक सौ तिरपन अचर वाला, यही हमारा क्या होगा शेषफल। तो शेषफल हमारे पास कितना आ चुका है एक सौ तिरपन। अब अगर भागफल पूछे तो गाइज अगर फाइव ऑर्डर की डिग्री की है तो जो इसकी टर्म शुरू करेंगे वो फोर से करेंगे, अगर सिक्स ऑर्डर की है तो फाइव से शुरू करेंगे, अगर टेन ऑर्डर की है तो नाइन से शुरू करेंगे। तो गाइज देखो पहला हमारा मान वन है तो एक्स के फोर, उसके बाद वन है एक्स की थ्री, उसके बाद फाइव है तो फाइव के साथ एक्स स्क्वायर की टर्म आएगी, उसके बाद बीस है तो बीस एक्स हो जाएगा, इसके पास बहत्तर है तो यहाँ हमारी अचर टर्म कौन सी है बहत्तर है, और शेषफल कितना है एक सौ तिरपन है। नेक्स्ट गाइज सिंथेटिक डिवीजन का दूसरा फॉर एग्जांपल हम चेक करते हैं। X की five two x square minus x plus four divide करना है x plus two से विभाजित कीजिए। तो अगर गाइज हम इस इक्वेशन को देखते हैं तो ये इक्वेशन हमारी कंप्लीट नहीं है। फाइव की टर्म के बाद डायरेक्ट टू की टर्म दे रखी है, तो पहले हमें क्या करना है, सिंथेटिक डिवीजन लगाने के लिए इक्वेशन कंप्लीट होनी चाहिए। X की फोर, फिर जो टर्म नहीं दे रखी उसको जीरो मानेंगे, जीरो एक्स की फोर, जीरो एक्स की थ्री, टू एक्स की टू, माइनस एक्स प्लस में फोर। अब हम किससे डिवाइड कर रहे हैं, एक्स प्लस टू इक्वल क्या रखेंगे जीरो, तो एक्स का मान कितना आएगा माइनस दो, इस माइनस दो से डिवाइड करेंगे तो वन जीरो जीरो, इसके जितने भी कोफिशिएंट है वो सारे रख देंगे, दो और इसका x का कितना है माइनस एक और इधर लास्ट का कोफिशिएंट अचर संख्या चार है। अब हमें क्या करना है, पहला टर्म वैसे का वैसा एक, एक का एक, एक का माइनस दो से गुणा करेंगे, यहाँ रखेंगे गाइज माइनस दो, जीरो और माइनस दो माइनस के दो, माइनस दो का माइनस दो से गुणा करोगे चार, जीरो में ऐड करना है और जीरो और चार कितने हो गए चार। अब माइनस दो का चार से गुणा करोगे माइनस आठ और इसके अंदर ऐड करोगे माइनस छः, माइनस दो का माइनस छः से गुणा करोगे बारह, एक में ऐड करोगे क्योंकि माइनस का एक है प्लस के बारह इलेवन, माइनस दो का ग्यारह से गुणा करोगे माइनस के बाईस और इसमें ऐड करोगे माइनस के अठारह। ये जो माइनस के अठारह आया गाइज, ये हमारा कौन सी टर्म आ चुकी है, इसका शेषफल। अब हमें भागफल चाहिए। अब x की फाइव टर्म है तो ऑर्डर जो लिखेंगे कौन से टर्म में आएगा, फोर की टर्म में। तो आप देखो x की फोर, इसका कोफिशिएंट एक है, इसका कितना है माइनस दो, तो माइनस दो एक्स की क्यूब, इसका चार एक्स की स्क्वायर, इसका माइनस छः एक्स प्लस के ग्यारह, ये इसका क्या आ गया गाइज, भागफल आ चुका है। नेक्स्ट गाइज हम देखते हैं relation between the roots and the coefficient. Roots और कोफिशिएंट के बीच में क्या रिलेशन होता है। इसमें हमें क्या है, मूलों का योग, मूलों का गुणनफल, इसके बीच में संबंध देखते हैं। मूलों का अगर योग हो रहा है अल्फा बीटा गामा डेल्टा कितने भी मूल हो, तो उसके लिए योग के लिए हम क्या करते हैं, minus A one upon A zero. उसके बाद मान लो अपने पास दो या तीन मूल दे रखे हैं, alpha plus beta, beta gamma, gamma delta. इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ तो मूलों का सीधा जोड़ हो रहा है, यहाँ दो के कोफिशिएंट में जोड़ हो रहा है, अल्फा बीटा बीटा गामा। इसके लिए हम क्या करते हैं गाइज, आपको कितने भी मूल दे रखे हो, दो तीन चार दस, तो हमें क्या करना है, एक सिंपल सही बात ध्यान रखनी है, माइनस एक की स्क्वायर ए टू जीरो, अगर टू मूल है तो ए टू का कोफिशिएंट आएगा, और वन मूल में चल रहे हैं तो ए वन का आएगा, थ्री में चल रहे हैं तो ए थ्री का आएगा, और आगे कितना लगाना है माइनस एक की स्क्वायर, अगर दो के टर्म में है तो माइनस एक मतलब पॉजिटिव मान आएगा। यहाँ देखो मूल कितने हैं तीन, अल्फा बीटा गामा प्लस में बीटा गामा अल्फा, तो तीन मूल है तो माइनस एक की क्यूब ए थ्री अपॉन में ए जीरो, और अगर एन तक मूल दे रखे हैं तो माइनस एक A N A zero. Next guys, हमें मूलों के बीच में संबंध अभी हमने रिलेशन देखा। फॉर एग्जांपल देखते हैं, तीन मूल दिए हुए हमें R one R two R three, और इक्वेशन दे रखी है दो एक्स की cube minus three x square plus k x minus one equal zero हो तो के का मान ज्ञात कीजिए। आर वन are to का योग एक है, ये कंडीशन दे रखी है, और अन्य मूल भी ज्ञात कीजिए। तो अब देखो हमारे पास ये इक्वेशन है, इस इक्वेशन से हम पहले सबसे पहले मूल ज्ञात करेंगे। हमें दिया हुआ क्या है कि R1 R2 दो मूल्यों का योग जो है एक है। अब देखो R1 R2 R3 करेंगे गाइस, तो अभी मैंने कहा था कि माइनस ए वन अपॉन में ए ज़ीरो की टर्म, ए ज़ीरो की टर्म कौन सी होती है, जो सबसे हाईएस्ट डिग्री की जो टर्म होती है, एक्स की क्यूब है तो क्यूब की टर्म, एक्स फाइव है तो फाइव की टर्म, वो ए ज़ीरो होती। उसके बाद A one, A two, A three, A four ऐसे चलता रहता है। तो यहाँ माइनस का निशान और माइनस ही उसमें था, हमारा क्या था, माइनस ए वन अपॉन में ए ज़ीरो। तो यहाँ ए वन जो है वो दो है और ए वन माइनस तीन है और ए ज़ीरो दो है, तो इसको हल करेंगे तीन बटा दो। उसके बाद दो मूल्यों का जोड़ R one R two R three, ये इसका जब हल करेंगे तो क्या था, माइनस एक ए टू अपॉन में ए ज़ीरो, तो ए टू की टर्म कितनी है के और ए ज़ीरो कितना है टू। उसके बाद तीन मूल्यों का करते हैं तो तीन मूल्यों में क्या आते हैं, अचर की टर्म जो होती है वो और नेगेटिव का निशान आता है तो माइनस एक बटा दो और आगे माइनस लगा हुआ तो एक बटा दो। अब गाइज हमारे पास देखो कि आर वन, यहाँ से हम इसका सोल्यूशन निकालेंगे। R one R two R three का मान हमारे पास तीन बटा दो है और हमें क्या दे रखा है कि आर वन are to का जो मान है वो वन दे रखा है। यहाँ से आर थ्री का मान हमारे पास कितना आ जाएगा, इसको जब सोल्यूशन करेंगे एक इधर जाएगा तीन बटा दो में से एक हटाएंगे एक बटा दो आएगा। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ एक रिलेशन दे रखा है कि R one R two R three एक बटा दो है। यहाँ से अगर हम आर थ्री का मान यहाँ पुट करते हैं, आर थ्री का मान हमारे पास एक बटा दो है तो आर वन are to की वैल्यू कितनी आएगी एक। यहाँ से हम are to का मान निकाल लेते हैं तो एक बटा आर वन, और ये आर वन की वैल्यू जो हमारा रिलेशन दे रखा है आर वन are to बराबर वन, यहाँ पुट करेंगे तो हमारे पास एक रिलेशन बनेगा आर वन प्लस में आर वन की square plus one R one, इस आर वन को इधर लाएंगे तो ये एक द्विघात समीकरण बनेगी। इस द्विघात समीकरण के द्वारा हम क्या करेंगे, इसके मूल का मान ज्ञात करेंगे। तो आर वन का जो मान आएगा, क्योंकि ये द्विघात समीकरण है श्रीधराचार्य सूत्र से अपने हल करेंगे तो यहाँ देखो यहाँ माइनस एक का टर्म प्लस माइनस इसको हल करेंगे रूट तीन आयोटा बटा में दो, मतलब आर वन के दो मान आएंगे, एक पॉजिटिव आएगा और एक नेगेटिव मान दिया जाएगा। तो नेक्स्ट गाइज हम देखते हैं कि R one R two R two R three R one का मान हमारे पास एक बटा दो है, के बटा दो है। हमें के का मान फाइंड करना था।
आर वन आर टू का पीछे हमने देखा आर वन आर टू दोनों वन है। यहाँ से हम क्या करते हैं, आर थ्री कॉमन ले लेते हैं। आर थ्री कॉमन लोगे तो अंदर क्या बचेगा, आर वन आर टू, क्योंकि आर वन आर टू का मान हमें दिया हुआ है कितना है, वन। आर थ्री का मान कितना है, वन अपॉइंट टू यहाँ रखोगे तो यहाँ वन अपॉइंट टू का वन से गुणा करोगे, वन अपॉइंट टू और वन कितने होंगे, three by two, three by two equal कितना है, के बाई टू, टू से टू कैंसिल कर दो, के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री। तो इस तरह से इसका जो के का मान फाइंड करना था ये थ्री था। तो आज हमने देखा कि मूल्यों के बीच में क्या रिलेशन होता है और उसके उदाहरण अपने देखे। तो ऐसे ही कंटिन्यूज वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये जो मैथमेटिक्स है फर्स्ट आने वाली 2022-23 की फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के अंदर। Thank you.